देखिए, सबसे पहले अगर आपको एंट्री करनी है, सेल करना है, तो आप जैसे बैंक निफ्टी का 46,700 को कॉल आप बाई करने जा रहे हैं, आपने क्लिक किया, बाई और सेल का ऑप्शन दोनों नीचे आ जाता है। आपको मान लीजिए आप सेल करने जा रहे हैं, मान लीजिए आप पहले सेलिंग करेंगे तो आप सेल पे क्लिक कीजिए, यहाँ पे आ जाता है इंट्राडे और ओवरनाइट। अगर आप इंट्राडे में ट्रेड ले रहे हैं तो इंट्राडे पे क्लिक कीजिए, वरना ओवरनाइट में आ जाइए। आप इंट्राडे पे ही मैं मानता हूँ कि ट्रेड कर रहे हैं तो यहाँ सेलेक्ट कर लीजिए क्वांटिटी। लॉट में आपका लॉट साइज़ होता है पंद्रह। अगर आप एक लॉट सुनते हैं तो पंद्रह शेयर, मतलब अगर आपको शेयर्स में डालना है तो आपको पंद्रह के मल्टीपल में डालना होगा, नहीं तो लॉट साइज़ के मल्टीपल में वन टू डाल सकते हैं। सेलिंग प्राइस, अब देखिए आप किस प्राइस पे सेल कर रहे हैं। यहाँ यहाँ देखिए अगर आपको स्टॉप लॉस और टारगेट एक साथ लगा देना है तो याद रखिए आपको ऑर्डर टाइप जो ये दिखा रहा है ऑर्डर टाइप, उसमें लिमिट चुनना होगा। लिमिट में डाल दीजिए, आपको वो प्राइस बताना है जहाँ पे मार्केट पहुँचे तो आप एंट्री करें। मान लीजिए थर्टी पे चल रहा है, अगर आप सेल करना चाह रहे हैं थर्टी टू पे, आपने यहाँ थर्टी टू डाल दिया लिमिट प्राइस। अब आपके पास ऑप्शन आ जाता है ये ब्रैकेट ऑर्डर का। देखिए यहाँ प्रोडक्ट टाइप में ब्रैकेट ऑर्डर लिखा है। जब आप ब्रैकेट ऑर्डर चुनते हैं तो ये बहुत ही सुविधाजनक हो जाता है, कन्वीनियंस के अनुसार हो जाता है। क्या हो जाता है, देखिए आप इसमें स्टॉप लॉस भी डाल देते हैं, डाल सकते हैं और टारगेट भी डाल सकते हैं, दोनों साथ में डाल सकते हैं। मान लीजिए आपने एंट्री रखी है थर्टी टू पॉइंट पे कि थर्टी टू पे आएगा ये बैंक निफ्टी का ये ऑप्शन, तो हम एंट्री करेंगे। तो अगर आपने ब्रैकेट ऑर्डर, ब्रैकेट ऑर्डर हमेशा देखिए लिमिट ऑर्डर में ही काम करता है, मार्केट ऑर्डर पे ब्रैकेट ऑर्डर अवेलेबल नहीं होगा। मार्केट ऑर्डर वो होता है कि मार्केट में जो भी वैल्यू चल रही है बैंक निफ्टी के इस ऑप्शन की, वहां पे एंट्री हो जाएगी। इस पे आप ब्रैकेट ऑर्डर नहीं लगा सकते, पहली चीज़। तो अगर आपको ब्रैकेट ऑर्डर लगाना है तो आपको लिमिट चुनना है। ब्रैकेट ऑर्डर में आपको सुविधा ये मिल जाती है कि आप स्टॉप लॉस और टारगेट दोनों साथ में डाल सकते हैं। जैसे ही एक ऑर्डर फुलफिल होगा, मान लीजिए आपका थर्टी टू पे मार्केट आया, आपने स्टॉप लॉस लगा दिया। स्टॉप लॉस स्प्रेड क्या होता है? स्टॉप लॉस स्प्रेड मतलब थर्टी टू पे जब आप एंट्री कर रहे हैं तो उससे कितना पॉइंट ऊपर जाए, क्योंकि आप सेल कर रहे हैं तो स्टॉप लॉस आपका ऊपर होगा, तो आप कितना पॉइंट ऊपर जाए कि आपका स्टॉप लॉस हिट होके मार्केट में से पैसा निकल जाए। मान लीजिए आप दे देते हैं थ्री पॉइंट्स, थर्टी टू पे आपने एंट्री की, अगर मार्केट थर्टी फाइव पे आता है तो आपका स्टॉप लॉस हिट हो जाएगा, सिंपल एज that. और आपका टारगेट क्या है, मान लीजिए आपने थर्टी टू पे सेल किया है, आप चाह रहे हैं कि आपका दस पॉइंट कम हो जाए, मतलब थर्टी टू से सीधे कम हो जाए, कितना आ जाए आपका ट्वेंटी टू, ट्वेंटी टू पे आ जाए तो आपको टारगेट मिल जाए। तो ये दोनों चीज़ें आप साथ में डाल सकते हैं, यहाँ पे स्टॉप लॉस स्प्रेड और आपका टारगेट स्प्रेड। उसमें साथ में ये भी दिखाता है कि अप्रॉक्स, अप्रॉक्सीमेटली आप कितना पैसा गंवाएंगे, जब गंवाएंगे पैंतालीस रुपये दिखा रहा है और अगर कमाएंगे तो वन फिफ्टी दिखा रहा है। देखिए ये भी क्लियर हो जाता है। तो स्टॉप लॉस स्प्रेड में आपको ये डालना है कि जिस पॉइंट पे आप एंट्री कर रहे हैं उससे कितना पॉइंट नीचे आप स्टॉप लॉस लगा रहे हैं। अगर नीचे, अगर बाई कर रहे हैं तो नीचे स्टॉप लॉस लगाएंगे, अगर सेल कर रहे हैं तो ऊपर की तरफ स्टॉप लॉस लगाएंगे। और टारगेट स्प्रेड में यही बताना रहेगा कि आपका जहां भी एंट्री हो रही है उससे कितना पॉइंट नीचे या ऊपर मार्केट जाए कि आपको प्रॉफिट हो जाए। तो इसमें होता ये है ब्रैकेट ऑर्डर में कि आप जब एंट्री करते हैं तो साथ में दो ऑर्डर और लग जाते हैं मार्केट में, आपके ब्रोकर अकाउंट में चले जाते हैं कि भैया स्टॉप लॉस ऑर्डर भी है, टारगेट ऑर्डर भी है। जो भी पहले हिट होगा, मान लीजिए स्टॉप लॉस ऑर्डर पहले हिट हो जाता है तो आपका target order all automatically cancel हो जाएगा। तो इसमें आपको कुछ करना नहीं रहेगा, आपको बस वेट ये करना रहेगा कि दोनों में से क्या आपको अचीव हो रहा है। इस ऑर्डर को प्लेस करने पे एक और बात ध्यान रखिए कि आप नॉर्मली जाके स्क्वायर ऑफ पोजीशन नहीं कर सकते हैं। स्क्वायर ऑफ करने के पहले आपको दोनों में से कोई एक ऑर्डर, स्टॉप लॉस ऑर्डर या टारगेट ऑर्डर जाके ऑर्डर बुक से कैंसिल करना होगा, तब आप डायरेक्ट स्क्वायर ऑफ कर सकते हैं, वरना डायरेक्ट स्क्वायर ऑफ तुरंत आप नहीं कर सकते, क्योंकि इन दोनों में से जब तक अचीव नहीं होगा तब तक वो एक ऑर्डर कैंसिल नहीं करेगा। तो पहले दोनों में से एक को कैंसिल कीजिए, फिर स्क्वायर ऑफ कीजिए, नहीं तो मार्केट जैसे चल रहा है चलने दीजिए, आपका स्टॉप लॉस हिट होगा, स्टॉप लॉस हिट होगा, टारगेट हिट होगा, टारगेट हिट होगा। तो ये हो गया आपका लिम, ये हो गया ब्रैकेट ऑर्डर, जिसमें आप पहले ही स्टॉप लॉस डाल देते हैं। अब मान लीजिए आपने मार्केट पे ऑर्डर प्लेस किया, आपने स्टॉप लॉस नहीं डाला, आपने मार्केट पे 30.05 दिखाया, 30.05 पे इस ऑप्शन को सेल कर दिया, सेल का आपने सेल कर दिया, और अब आपको लगाना है इस पे स्टॉप लॉस। देखिए जब आप सेल कर देंगे, जब ऑर्डर्स में जाएंगे तो आपका क्लोज्ड ऑर्डर में, यहाँ पे क्लोज्ड ऑर्डर में दिखेगा आपको कि, कि भैया इतने पे एग्जीक्यूट हुआ है। अब आपको क्या करना है, मान लीजिए 30.05 पे एग्जीक्यूट हुआ है, अब आपको इसमें लगाना है स्टॉप लॉस अलग से, ब्रैकेट ऑर्डर नहीं, अलग से लगाना है। तो अलग से लगाने के लिए देखिए आप जहां भी जो भी आपका ऑप्शन है उस पर फिर से क्लिक कीजिए। अब आप कीजिए बाई, क्योंकि आपने सेल किया है तो अब आप बाई करेंगे। जब सेल किया है तो बाई करेंगे स्टॉप लॉस लगाने के लिए। अब आप क्लिक कीजिए बाई, पहले क्या था सेल, आपने ये इस पर क्लिक किया, बाई पे क्लिक किए। अब आपको देखिए इंट्राडे में ही आपने सेल किया था तो आपको इंट्राडे सारे ऑप्शन वही चूज करने हैं, बस यहाँ पे ऑर्डर टाइप में स्टॉप लॉस लिमिट डालना है। स्टॉप लॉस लिमिट डालिए, ऊपर डाल दीजिए जो भी आपका स्टॉप लॉस है। मान लीजिए 33 आपका स्टॉप लॉस है और स्टॉप लॉस ट्रिगर हो जाता है 32.5। मैं समझा देता हूँ स्टॉप लॉस ट्रिगर क्या होता है, स्टॉप लॉस क्या होता है। देखिए स्टॉप लॉस कभी-कभी क्या होता है, मार्केट बहुत तेजी से आपके अगेंस्ट मोमेंटम करता है, तो इसलिए ये ब्रोकर, ब्रोकर अकाउंट्स आपसे, ब्रोकर वाले लोग आपसे ये मांगते हैं कि रेंज दीजिए मुझे, वो रेंज दीजिए जिसके बीच आप सेल करने के लिए तैयार हैं, क्योंकि कभी-कभी वो एग्जैक्ट पॉइंट हिट नहीं करेगा बल्कि मार्केट उसके नीचे और तेजी से भाग जाएगा, तो आपका स्टॉप लॉस हिट होने से भी बच सकता है और मार्केट और अगेंस्ट टच चला जाएगा आपके और आपको हो जाएगा नुकसान। तो उससे बचने के लिए ये लोग कहते हैं कि हमें रेंज दीजिए। तो स्टॉप लॉस ट्रिगर वो पॉइंट होता है जहां पे मार्केट आते ही ट्रिगर दे देगा, ये सिग्नल भेज देगा कि भैया अब स्टॉप लॉस लेना जरूरी है, और इस बीच 32.5 और बाइंग प्राइस से 33 के बीच में कहीं भी कोई भी पॉइंट मिलेगा जिस पे मार्केट निकल पा रहा है तो उस पे वो निकलने की कोशिश करेगा। तो आपको यहाँ पे आपने पहले सेल कर दिया, अब आपको स्टॉप लॉस लगाना है, तो आपको आना है बैंक निफ्टी के जो भी आपने सेल किया है वहाँ जाइए, उस पर क्लिक कीजिए, बाई पे क्लिक कीजिए। अगर आपने पहले बाई किया है तो फिर इसमें सेल कीजिए, अगर आपने पहले सेल किया है तो यहाँ बाई कीजिए। अब देखिए आपने पहले क्योंकि सेल किया था तो इसमें आके बाई पे क्लिक किया, बाई पे क्लिक करने के बाद आपने यहाँ पे जितना भी क्वांटिटी आपने बाई किया सेल किया था उतना ही यहाँ डाल दीजिए क्वांटिटी में। उसके बाद आपको स्टॉप लॉस लिमिट पे क्लिक करना है, जो मान लीजिए 30 पे आप एंट्री किए थे, आपको 33 पे निकलना है, आपका बाइंग प्राइस हो गया 33 और ट्रिगर उससे थोड़ा सा पहले होगा। अगर आप बाई पहले सेल किए थे तो आप बाई कर रहे हैं तो ट्रिगर थोड़ा और कम होगा, मान लीजिए 32.8 लगा दीजिए। ये हो गया आपका ट्रिगर प्राइस। यहाँ आते ही मार्केट ट्रिगर कर जाएगा कि अब हमें Stoploss लेना है, तो 32.8 से लेकर 33 के बीच कहीं भी मार्केट निकलने की कोशिश कर जाएगा। तो एम आई एस ऑर्डर ही रखना है और स्वाइप टू बाई करके आपको काम ख़त्म करना है, बस ये हो जाएगा आपका Stoploss लगाना। वही अगर आपने पहले बाई किया होता तो आप इस पर क्लिक करके सेल पे क्लिक करते और आपको यहाँ stop loss limit, order type में Stoploss लिमिट, और क्योंकि आपने 30 पे खरीदा तो, तो आपका Stoploss हो जाता, मतलब मान लीजिए 27 और ट्रिगर प्राइस हो जाता 27.5, ये 27.5 हो जाता। ऐसे Stoploss ट्रिगर लगा के स्वाइप टू सेल कर देंगे तो आपका Stoploss एक ऑर्डर चला जाएगा आपके ओपन ऑर्डर्स में, यहाँ आ जाएगा। तो देखिए अगर आप टेस्ट कर रहे हैं तो पहले क्या कीजिए, एक बार जाके एक लॉट में ये काम करके देख लीजिए, सो दैट क्लैरिटी मिल जाए। बड़े लॉट में सीधे इतना बड़ा ऑर्डर्स प्लेस मत कीजिएगा अगर आपको क्लैरिटी नहीं है। एक बार छोटे लॉट में, मतलब एक लॉट में ट्राई करके देख लीजिए, जब क्लैरिटी हो जाए कि भैया कैसे काम कर रहा है, तब आप बड़े लॉट में कर सकते हैं। आई होप समझ में आया हो। कोई भी डाउट हो तो प्लीज़ पूछ लीजिएगा। Thank you.